bahujan samaj party की सुप्रीमो मायावती ने 4 जून को दो बड़े नेताओं को पार्टी से निकाल दिया, lalji verma और राम अचल राजभर। ये एक बड़ा फैसला है क्योंकि दोनों नेताओं की गिनती पार्टी के सफल और वरिष्ठ नेताओं में होती रही है। दोनों नेता kanshiram के समय से बसपा के साथ जुड़े हुए थे। दोनों नेता वर्तमान में विधायक भी हैं। lalji verma अंबेडकर नगर के कटेहरी से और राजभर अकबरपुर सीट से विधायक हैं। फिर ऐसे में जब उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव में एक साल से भी कम का समय बचा है, मायावती ने इन दोनों दिग्गज नेताओं को बाहर करने का फैसला क्यों लिया, ये सवाल उठता है। बसपा की ओर से जारी बयान में कहा गया, दोनों विधायकों को उनके ऊपर पंचायत चुनाव के दौरान पार्टी विरोधी गतिविधियों में लिप्त होने के कारण पार्टी से निष्कासित किया जा रहा है। ऐसा क्या हुआ था पंचायत चुनाव के दौरान? क्या वाकई इनके बाहर होने का यही कारण है या कोई अंदर खाने की वजह भी है? समझेंगे, लेकिन पहले संक्षेप में दोनों नेताओं के बारे में जान लेते हैं।
Athwik को ब्लड cancer है। उसके माँ बाप उसके इलाज कराने में असमर्थ हैं। इन्हें आपकी एक छोटी सी मदद की ज़रूरत है। डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर जाएं और Athwik की उम्मीद बने।
राजभर और lalji verma का पार्टी से बाहर होना चौंकाता है क्योंकि ये नेता kanshiram से लेकर मायावती तक के करीबियों में शुमार रहे हैं। 2017 तक समीकरण इन दोनों नेताओं के पक्ष में थे, तभी इनको विधायकी का टिकट मिला भी और दोनों ने भाजपा के जबरदस्त प्रदर्शन के बीच सीट भी निकाली। छात्र राजनीति से राजनीतिक करियर की शुरुआत करने वाले lalji verma बसपा के बनने के साथ ही इससे जुड़े। 1986 में वे पहली बार एमएलसी बने, तब से लेकर अब तक पांच बार विधायकी जीत चुके हैं। उन्नीस सौ इक्यानवे, उन्नीस सौ छियानवे, दो हज़ार दो, दो हज़ार सात और दो हज़ार सत्रह में। 2014 में उन्होंने श्रावस्ती सीट से लोकसभा चुनाव भी लड़ा था, लेकिन हार गए थे। इसके बाद वापस विधानसभा का रुख कर लिया था। बसपा की सरकारों में मंत्री भी रहे, वित्त तक का प्रभार संभाला। वर्तमान में निष्कासित होने से पहले वे बसपा के विधायक दल के नेता थे। वहीं राम अचल राजभर उन्नीस सौ तिरानवे में पहली बार विधायक बने थे। इसके बाद उन्नीस सौ छियानवे, दो हज़ार दो, दो हज़ार सात और 2017 में विधायकी जीती। लेकिन राम अचल राजभर की इससे भी बड़ी पहचान ये कि ये नेता 2 जून उन्नीस सौ पचानवे को मायावती के साथ था। ये तारीख उत्तर प्रदेश के चर्चित गेस्ट हाउस कांड की है। दोनों नेताओं की पार्टी से बर्खास्तगी के बाद पंचायत चुनाव का जिक्र बार बार आ रहा है। खबरें आ रही हैं कि lalji verma अपनी पत्नी सहित कुछ करीबियों के लिए टिकट चाहते थे। पत्नी को तो टिकट मिला, लेकिन बाकियों को नहीं। इससे खफा लालजी ने पंचायत चुनाव से पूरी तरह कन्नी काट ली। हालांकि लालजी का कहना है कि वे स्वास्थ्य कारणों से पंचायत चुनावों में सक्रिय नहीं रहे थे और वे मिलकर ये बात बहन जी को बताएंगे। वहीं रामअचल भी कथित तौर पर पूर्व ब्लॉक प्रमुख शारदा राजभर के लिए टिकट चाहते थे, नहीं मिला तो उन्होंने भी पंचायत चुनाव में पार्टी की कोई मदद नहीं की। रामअचल ने भी यही कहा कि जरूर बहन जी को कोई गलतफहमी हुई है जिसे वे मिलकर दूर करेंगे। हालांकि अभी भी दोनों नेता लगातार यही कह रहे हैं कि वे पार्टी के समर्पित कार्यकर्ता हैं और मायावती से मिलकर वे गिले शिकवे दूर कर लेंगे। अब सवाल उठता है, क्या यही वजह है इन दोनों नेताओं की रुखसती की?
इस पर और विस्तार से जानने के लिए हमने बात की लेखक बद्री नारायण से। वे बसपा के संस्थापक kanshiram पर किताब लिख चुके हैं, Kanshiram leader of the Dalits. उन्होंने कहा, मायावती का एक धीरे धीरे स्टाइल ऑफ पॉलिटिक्स बनता जा रहा है। वो पार्टी के भीतर किसी भी नेता को अपने कद तक पहुंचने का मौका नहीं देती हैं। यही वजह है कि पार्टी पर अपना वो आधार खोने का खतरा भी दिखने लगा है जो kanshiram जी ने दिया था। ये kanshiram के समय के पहले ऐसे नेता नहीं हैं जिन्हें मायावती ने एक झटके में हटा दिया है। स्वामी प्रसाद मौर्य से लेकर आर के चौधरी और नसीमुद्दीन तक लंबी लिस्ट है। यही वजह है कि आज आप बसपा के अंदर कोई सेकंड लाइन नहीं देखेंगे। ये दो बर्खास्तगी भी इसी स्टाइल ऑफ पॉलिटिक्स का नतीजा है। दोनों नेताओं को पार्टी में सेकंड लाइन का सबसे बड़ा चेहरा माना जा रहा था। हालांकि जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर विवेक कुमार बद्री नारायण की बातों से इत्तेफाक नहीं रखते। वे कहते हैं, आप देखिए कि दोनों नेता अब कितने प्रासंगिक थे। बसपा का अपना एक जनाधार है जो बरकरार रहता है। पंचायत चुनाव को लेकर दोनों नेताओं पर जो आरोप लगे हैं वो बातें तो कहने सुनने की रहती हैं, ऐसी बातें जल्दी खुलकर नहीं आ पाती हैं। लेकिन आप ये देखें कि बर्खास्तगी के बाद भी दोनों नेता कितने अनुशासन के साथ अपनी बात रख रहे हैं। इससे आप बसपा के अंदर का कल्चर समझ सकते हैं। पार्टी अनुशासन के लिए जानी जाती है। ये ठीक है कि kanshiram के समय के अधिकतर नेता पार्टी से जा चुके हैं, लेकिन ये कोई एक झटके में नहीं हुआ। जैसे जैसे नेताओं ने अपनी प्रासंगिकता खोई वो पार्टी से हटे। ये भी जान लेते हैं कि 2022 में इस फैसले का कितना असर पड़ सकता है। बसपा के इस फैसले का यूपी चुनाव 2022 पर कितना असर पड़ेगा, इस पर बद्री नारायण कहते हैं, मायावती को यकीन होगा कि वो एक साल में दूसरा नेता खड़ा कर देंगी। ऐसा नहीं है कि ये हो नहीं सकता। एक वर्मा की वजह दूसरे वर्मा को प्रोजेक्ट कर दिया जाएगा, लेकिन ये भी ध्यान रखना होगा कि कोविड काल में किसी नए चेहरे को लाकर उसका जमीनी आधार तैयार कर देना इतना भी आसान नहीं होगा। वहीं विवेक कुमार इस पर कहते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अभी मायावती अपने भतीजे को अगर फ्रंट पर ला देती हैं तो युवा समीकरण मैनेज हो जाएंगे। महिला वोट हमेशा से मायावती मैनेज करने की क्षमता रखती ही हैं। लालजी और रामअचल से पहले भी बसपा के तमाम ऐसे नाम रहे हैं जो kanshiram के समय से पार्टी के साथ थे, लेकिन मायावती के कमान संभालने के बाद सभी बाहर होते गए। आर के चौधरी, नसीमुद्दीन सिद्दीकी, स्वामी प्रसाद मौर्य, सोनेलाल पटेल, रामवीर उपाध्याय, जुगल किशोर, ब्रजेश जयवीर सिंह और इंद्रजीत सरोज जैसे नेताओं की ये लंबी चौड़ी लिस्ट है। क्या वजह है इसके पीछे? विवेक कुमार कहते हैं कि kanshiram ने पैन इंडिया लेवल से कोऑर्डिनेटर तैयार किए थे। पंजाब से हरभजन लाखा, महाराष्ट्र से सुरेश माने वगैरह। यूपी से भी उन्होंने ऐसे नेता तैयार किए जो अच्छी खासी अपील रखते थे, लेकिन मायावती के आने के बाद ये ट्रेंड बदल गया। कोऑर्डिनेटर यूपी से ही निकलने लगे, बाकी राज्यों की भूमिका कम हुई। kanshiram की तरह नेता तैयार करने का चलन कम हुआ और पावर सेंटर एक होने से तमाम नेताओं ने धीरे धीरे अपनी प्रासंगिकता खो दी। खैर, अब एक साल बाद सूबे में चुनाव है और यहाँ जिस तरह से जातिगत समीकरण काम करते हैं उसमें ये देखना दिलचस्प होगा कि बसपा का ये बड़ा फैसला क्या असर डालता है।
और क्या तब तक ये दोनों नेता बसपा में वापस आते हैं या किसी और पार्टी के साथ जुड़ जाते हैं? आपके लिए तमाम जानकारी जुटाई है हमारे साथी अभिषेक ने। मेरा नाम है दिव्यांशी। शुक्रिया।